चलिए सबसे पहले बात बाजार की। मंथली एक्सपायरी के दिन उतार चढ़ाव के बाद निफ्टी और बैंक निफ्टी में आज अच्छी रिकवरी दिखी। वैसे बाजार में किस तरह का एक्शन रहा, हमारे सहयोगी अंश भीलवाड़ बता रहे हैं।
तो मार्केट आज हरे निशान में बंद होता हुआ नजर आया। हालाँकि निफ्टी 0.1 परसेंट ऊपर चढ़ा, लेकिन 22,000 मार्क के ऊपर क्लोज नहीं हो पाया, लेकिन फिर भी निफ्टी हरे निशान में क्लोज हुआ। आज का यहाँ पे टॉप गेनर देखे तो अडानी एंटरप्राइज और अडानी पोर्ट नजर आ रहे हैं। दूसरे ब्रॉड इंडिसेस की बात करें तो निफ्टी मिड कैप में भी अच्छी बढ़ोतरी नजर आई। इंडेक्स कुछ 0.5 परसेंट बढ़ा और यहाँ पे एपीएल, अपोलो और सीजी पावर जैसे स्टॉक्स थे जो कि टॉप गेनर्स थे। दूसरे सेक्टर इंडिसेस की बात करें तो यहाँ पे Nifty PSU bank top sector gainer नजर आ रहा है, जो कि यूनियन बैंक और महाराष्ट्र बैंक के वजह से मेनली ये इंडेक्स ने लीड किया हुआ है। दूसरे सेक्टर इंडस्ट्रीज की बात करें तो हरे निशान में हमें यहाँ पे निफ्टी मेटल, निफ्टी बैंक और निफ्टी फार्मा इंडेक्स भी नजर आते हैं। चलिए अब बात करते हैं मार्केट दिस सीरीज की। आज के दिन फेब सीरीज एक्सपायर हुआ है तो यहाँ पर भी हम देख लेते हैं कि मार्केट ने कैसे परफॉर्म किया है। यहाँ पे देखा जाए तो निफ्टी ने इस सीरीज में रिकॉर्ड हाई का स्तर छुआ है। अगर पूरा चार्ट देखा जाए तो फेब सीरीज में निफ्टी ने करीबन तीन प्रतिशत से ज़्यादा का अपमूव दिया है और यहाँ पे टॉप गेनर बीपीसीएल और एसबीआई थे। दूसरे ब्रॉड इंडिसेस की बात करें तो वो भी हरे निशान में क्लोज होते हुए नजर आए हैं इस सीरीज में। मिड कैप का देखें तो 2.5 परसेंट कुछ ऊपर था और मेन गेनर्स यहाँ पे ऑल इंडिया और पीबी फिनटेक नजर आ रहे हैं। स्मॉल कैप की बात करें तो करीब करीब चार प्रतिशत का अपमूव दिया है इस इंडेक्स ने इस सीरीज में और top gainers Indian Overseas Bank और यूको बैंक जैसे स्टॉक्स नजर आ रहे हैं। सेक्टर इंडस्ट्रीज की बात करें तो इस सीरीज में टॉप गेनर हमें निफ्टी पीएसयू बैंक नजर आ रहा है, जिसने रिकॉर्ड हाई का स्तर भी छुआ है इसी सीरीज में। इनके टॉप गेनर्स देखा जाए तो इंडियन ओवरसीज बैंक और पंजाब सिंध बैंक है। दूसरे सेक्टर इंडस्ट्रीज की बात करें तो निफ्टी एनर्जी ने 10 परसेंट का अपमूव दिया है, साथ ही साथ निफ्टी रियल्टी ने भी 10 परसेंट का अपमूव दिया है इस सीरीज में। दूसरे इंडस्ट्रीज की देखें तो यहाँ पे निफ्टी ऑटो और निफ्टी फार्मा ने रिकॉर्ड हाई का स्तर छुआ है इस सीरीज में। सेक्टर लूजर की बात करें तो यहाँ पे हमें मेनली निफ्टी एफएमसीजी नजर आ रहा है, जिसने इस सेक्टोरल इस फेब सीरीज में नेगेटिव रिटर्न्स दिए हुए हैं। यहाँ का चार्ट देखा जाए तो इंडेक्स ने कुछ दो प्रतिशत का डाउन मूव दिया है इस सीरीज में। मेनली आईटीसी और प्रॉक्टर गैम्बल ने इंडेक्स को नीचे की तरफ खींचा हुआ है।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे अंश आपका इस अहम जानकारी के लिए, बाजार की हाईलाइट्स सामने रखने के लिए। लेकिन इस वक्त आप देखिए जनवरी में आठ कोर इंडस्ट्रीज का जो डेटा है वो सामने आता हुआ, आठ कोर इंडस्ट्रीज की ग्रोथ तीन दशमलव छह प्रतिशत तक पहुँच गई है। तीन दशमलव आठ प्रतिशत थी अगर हम पिछले महीने की बात करें, लेकिन अब ये घटकर तीन दशमलव छह परसेंट पर आ गई है। तो आठ कोर इंडस्ट्रीज की ग्रोथ में गिरावट दर्ज की गई है अगर हम जनवरी में बात करें, और इसके पहले ये तीन दशमलव आठ फीसदी पर थी। तो एक गिरावट जो है वो जनवरी में आठ कोर इंडस्ट्रीज की ग्रोथ में साफ तौर पर नजर आ रही है।
तो जनवरी में आठ कोर इंडस्ट्रीज की ग्रोथ पहुँची तीन दशमलव छह परसेंट, तीन दशमलव आठ परसेंट थी इसके पहले। चलिए बढ़ते हैं आगे। स्मॉल और मिड कैप फंड को लेकर सेबी के दिशा निर्देश पर एम्फी ने स्टेक होल्डर्स के साथ बैठक की है। बैठक में क्या खास था, ज्यादा जानकारी दे रहे हैं अंकुर मिश्रा।
जी हाँ बिल्कुल, जैसे ही सेबी का जो डायरेक्शन आया था स्मॉल और मिड कैप फंड्स में रिस्क को लेके, उसके बाद म्यूचुअल फंड्स हरकत में आ गए थे कि किस तरीके से पॉलिसी बनाई जाए, किस तरीके से अगर कोई किसी तरीके का एक रिस्ट्रिक्शन लगाना है इनफ्लोज पे तो वो लगाया जाए। तो उस पर चर्चा ज़रूर हुई है म्यूचुअल फंड्स के बीच में, बट सूत्रों ने हमें यही बताया है कि अभी तक ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है जिस पे आ, किसी तरीके की कोई इन्वेस्टमेंट लिमिट लगाई जाए स्मॉल या मिड कैप फंड्स में, बल्कि एक चीज़ पे ध्यान देना है, वो होगा डिस्क्लोजर। अब डिस्क्लोजर किस किस चीज़ का होगा? डिस्क्लोजर होगा कि आपका किस तरीके से आपकी लिक्विडिटी है, किस तरीके से अगर किसी सिनेरियो में जो रिडेम्पशन अगर इन्वेस्टर्स करना चाहते हैं, अगर कोई ऐसी अनियमित सिचुएशन आती तो वो कैसे बकेट्स होंगे। फॉर इंस्टेंस मान लीजिए 10% रिडेम्पशन के सिनेरियो में क्या स्थिति होगी, 30% रिडेम्पशन के सिनेरियो में क्या स्थिति होगी। ये सारे जो कंसर्न्स हैं, ये सारे जो रिस्क हैं, अब म्यूचुअल फंड्स वो वेबसाइट पे डिस्क्लोज कर सकते हैं। तो ऑल इन ऑल सारे जो म्यूचुअल फंड हाउसेस हैं वो किसी तरीके की कोई पाबंदी के फेवर में नहीं है कि कोई लिमिट लगाई जाए, बल्कि अपनी तरफ से रिस्क को डिस्क्लोज करेंगे। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ अपने दर्शकों को बता दूँ कि कुछ जो फंड हाउसेस हैं पहले से ही ये अभी सेबी के डायरेक्शन के बाद नहीं बल्कि पहले से ही यहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस हैं कि जो निवेश है वहाँ पे सीमा तय हो गई है। For instance SBI mutual fund, Kotak mutual fund, वहाँ पर पहले से ही फंड हाउसेस ने अपनी तरफ से निवेश की सीमा लगा सकते हैं। तो ये इंडिविजुअल फंड हाउसेस पे छोड़ा जाएगा अगर आप किसी तरीके की कोई सीमा लगाना चाहें, लेकिन कोई एक ब्लैंकेट किसी तरीके का रिस्ट्रिक्शन आने की संभावना बहुत कम है। हालाँकि जो वेबसाइट्स आप देखेंगे म्यूचुअल फंड्स की, वहाँ पर अब आप और डिस्क्लोजर्स देख सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे अंकुर आपका इस अहम जानकारी के लिए। और इस वक्त की सबसे अहम खबर आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में देश में तीन सेमीकंडक्टर फैब को स्थापित करने को मंजूरी मिल गई है और इसका जो निर्माण कार्य है वो अगले 100 दिनों में शुरू हो जाएगा। इस पर खास बातचीत की हमने केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव से, आपको ये एक्सक्लूसिव बातचीत दिखाते हैं।
मोदी है तो मुमकिन है। देखिए, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने आज देश में एक ऐतिहासिक फैसले लिए हैं। पहला कॉमर्शियल सेमीकंडक्टर फैब, इसका आज फैसला लिया गया, अप्रूव हुई।
Okay
टाटा और ताइवान की पावर चिप, इन दोनों के कोलैबोरेशन से पहली सेमीकंडक्टर फैब भारत की बनेगी धोलेरा में।
okay okay
91,000 करोड़ रुपीस का इसमें इन्वेस्टमेंट आएगा। 50,000 वेफर स्टार्ट्स पर मंथ, यानी एक वेफर के अंदर 5,000 चिप होती है ऑन एन एवरेज। अभी आपको दिखाता हूँ, लाओ तो वेफर ऐसे ले आओ।
okay So that's a demo as well. So this is the wafer which minister is talking about.
ये एक वेफर है, एक वेफर में करीब करीब 5000 चिप्स होती हैं।
Okay.
तो बहुत ही बड़ी कैपेसिटी का ये प्लांट लग रहा है। टोटल साल की 300 करोड़ के आसपास चिप्स इस प्लांट से बन के निकलेगी और बहुत सारे सेक्टर्स हैं जिन सेक्टर को कवर करेगी ये। Power electronics, electric vehicles, telecom sector, defence sector, consumer electronics, automobile sector, display, इन सब सेक्टर्स के लिए इस फैब से प्रोडक्शन होगा।
Okay.
और दूसरा, दूसरा प्रपोजल अप्रूव हुआ है आ, आसाम में।
So this is one purpose. हाँ.
देखिए, आसाम और नॉर्थ ईस्ट में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने हर तरह की एक क्रांति लाए। Rail connectivity, air connectivity, optical fibre connectivity, highway connectivity, और अब इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट, वो भी इतनी हाईटेक इंडस्ट्री का। आसाम में आ, करीब सत्ताईस हज़ार करोड़ के इन्वेस्टमेंट से टाटा का एक प्लांट लगेगा जो कि साल के 1700 करोड़ चिप्स बनाएंगे।
Okay.
माने पर डे चार करोड़ अस्सी लाख चिप इस प्लांट से बनेंगी और बहुत ही एक एडवांस्ड प्लांट होगा जो दुनिया की सारी बड़ी ऑटोमोबाइल कंपनीज हैं जो देश विदेश में, यूरोप की, अमेरिका की, जापान की, उन सबको वहाँ से प्रोडक्शन जाएगा।
Okay.
मोबाइल फ़ोन में उसका उपयोग होगा, कई तरह के सेक्टर्स में उसका उपयोग होएगा। और तीसरा प्लांट लगा है, तीसरा प्लांट अप्रूव हुआ है साणंद में।
And the third one is?
ये बहुत ही स्पेशलाइज्ड चिप्स हैं, बहुत जो स्पेशलाइज्ड चिप्स हैं उन चिप्स का मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पे होगा।
Okay, sir.
रेनेसा जापान की एक कंपनी है और सीजी पावर भारत की कंपनी है, इन दोनों के जॉइंट वेंचर में कोलैबोरेशन में ये प्लांट लगेगा।
Okay.
और यहाँ पर भी बहुत एडवांस्ड चिप्स होंगी जो कि यहाँ पे मैन्युफैक्चर होंगी और बहुत ही फाइन होती है चिप्स, छोटी होती हैं। इन चिप्स की मैन्युफैक्चरिंग वहाँ पे होगी।
Okay.
और इस प्लांट में करीब 7,600 करोड़ का इन्वेस्टमेंट आएगा और डेली डेढ़ करोड़ चिप्स वहाँ से प्लांट से बन के निकलेगी।
तो जो क्यूमुलेटिव इन्वेस्टमेंट है वो वो कितना होगा लगभग?
करीब एक लाख छब्बीस हज़ार करोड़ का टोटल इन्वेस्टमेंट आएगा और करीब करीब छब्बीस हज़ार डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट होगा और करीब एक लाख के आसपास का इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट होगा।
ओके. Okay.
आज जैसा आप जानते हैं सेमीकंडक्टर एक फाउंडेशनल इंडस्ट्री है, बहुत सारी डाउनस्ट्रीम इंडस्ट्रीज जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग हुआ, टेलीकॉम मैन्युफैक्चरिंग हुआ, ऑटोमोबाइल में काम में आती है, इन सब इंडस्ट्रीज़ को इसका बेनिफिट मिलेगा।
एक्सपोर्ट फ्रंट पे भी आप जैसे बता रहे हैं कितने सेक्टर्स को बेनिफिट होगा, तो एक्सपोर्ट फ्रंट पे भी क्या आप देख रहे हैं सर?
हाँ बिल्कुल, भारत में बनी चिप्स दुनिया में एक्सपोर्ट होगी।
ओके।
अमेरिका, यूरोप, इन सब मार्केट्स में भारत में बनी हुई चिप्स एक्सपोर्ट होगी।
एम्प्लॉयमेंट के नज़रिए से आपको क्या लगता है कि कितने लोगों को इसको सीधे तौर पे बेनिफिट होगा जैसे आपने बताया, और लॉन्ग टर्म विजन गवर्नमेंट इस दिशा में क्या देख रही है?
आप सब जानते हैं प्रधानमंत्री जी ने मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत, ये दो बहुत महत्वपूर्ण मिशन हाथ में लिए हुए हैं।
हम्म।
इन मिशंस के तहत आप देखेंगे इस आज के सेमीकंडक्टर प्रोग्राम के कारण भारत आत्मनिर्भर बनेगा सेमीकंडक्टर चिप्स में, और दूसरा मेक इन इंडिया को बहुत बड़ा बूस्ट मिलेगा क्योंकि सेमीकंडक्टर आज करीब करीब हर चीज़ में उपयोग में आते हैं।
एब्सोल्युटली
घर में, फ्रिज में, टीवी में, पंखे में, जो भी चीज़ ऑन या ऑफ होती है, जिस भी चीज़ को ऑन ऑफ करते हैं हम, उस हर चीज़ में सेमीकंडक्टर का उपयोग होता है।
जी, हाँ। सर 2023 में भी यही उत्साह मैंने देखा जब माइक्रॉन के प्रपोजल को आपने मंजूरी दी थी। मैं उसके एग्जांपल से ये समझना चाह रहा हूँ कि अभी जिनको आपने प्रपोजल एक्सेप्ट किए हैं, अप्रूव किए हैं, इनका जो फिनिश्ड प्रोडक्ट है, जो फाइनल प्रोडक्ट है, वो आने में लगभग कितना समय जाएगा?
देखिए, माइक्रॉन रिकॉर्ड टाइम में कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ, नब्बे दिन के अंदर अंदर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ।
हम्म। जी।
यहाँ भी आज प्रधानमंत्री जी ने वैसा ही टारगेट रखा है कि सौ दिन के अंदर अंदर इन तीनों प्लांट का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होना चाहिए।
ओके।
ऑन एन एवरेज दुनिया में इस तरह के प्लांट की मैन्युफैक्चर सेटिंग अप में करीब तीन से चार साल लगते हैं, लेकिन अपने यहाँ मोदी जी ने बहुत ही कंप्रेस्ड टाइमलाइन दे रखी है, बहुत तेज़ी से इस पे काम करेंगे।
ओके। एक आखिरी सवाल सर कि क्या जो तीन प्रपोजल आज आपने मंजूर करे, क्या सिर्फ यही तीन थे, क्या इससे ज़्यादा थे प्रपोजल्स को लेकर के? और दूसरा ये है कि आप पूरे सेक्टर को, अभी तो अगर हम देखें तो क्यूमुलेटिव आप जैसे बता रहे हैं इन्वेस्टमेंट 1.26 लाख करोड़ का है, five years down the line आपको क्या लगता है कि पूरा सेक्टर कितना मजबूती से किस पोजीशन पे स्टैंड अप करेगा इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से?
Five years down the line, semiconductor manufacturing will become a very important sector in India. We will see significant import, uh, significant export, significant manufacturing. We will see practically a lot of technologies being developed. देखो, इस पूरी वैल्यू चेन में डिज़ाइन, फैब और ATMP, ये तीन चीज़ें। डिज़ाइन अपने यहाँ तीन लाख इंजीनियर्स हैं देश में जो कॉम्प्लेक्स से कॉम्प्लेक्स चिप्स को डिज़ाइन करते हैं। फैब आज के प्रपोजल से आई, ATMP इसकी टेक्नोलॉजी भारत ने खुद ने आत्मसात कर ली है, डेवलप कर ली है। तो एक तरीके से over a period of next five years India will emerge as a major semiconductor hub.
तो आत्मनिर्भर होने की राह में एक और माइलस्टोन अचीव करता हुआ भारत। बढ़ते हैं आगे। फरवरी में ऑटो बिक्री के आंकड़े कैसे रहेंगे, इसे जानते हैं हमारी सहयोगी सृष्टि शर्मा से।
तो इस बार मिली जुली उम्मीदें लगाई जा रही हैं, खासतौर से टू व्हीलर सेगमेंट से अच्छी उम्मीदें लगाई जा रही हैं। वहीं कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट की बात करें तो वहाँ पे थोड़ी सुस्ता सुस्तपना देखने को देखने को मिल सकता है। इसके अलावा कुछ आंकड़ों की बात कर ले तो पैसेंजर व्हीकल सेगमेंट में हम देख रहे हैं कि डिमांड अभी भी स्थिर है, वहाँ पे कुछ बहुत ज़्यादा ना बहुत ज़्यादा ना एक्साइटमेंट है और ना ही बहुत ज़्यादा निराशा है, पर हाँ एंट्री लेवल सेगमेंट में कोई भी रिकवरी नहीं है, ये ज़रूर डीलर्स की तरफ से सामने आ रहा है। वहीं M N M, Tata Motors, Maruti Suzuki, इन सभी की सेल्स में मामूली सी सिंगल परसेंट में यानी 8 से 10 परसेंट की गिरावट देखने को मिल सकती है महीने दर महीने, पर वहाँ पे बहुत ज़्यादा चिंता का विषय नहीं बताया जा रहा है। टू व्हीलर सेगमेंट में जी हाँ, साल दर साल एक अच्छी ग्रोथ हम देखेंगे, एक छोटा बेस भी था उस पर एक अच्छी ग्रोथ रही और साथ ही महीने दर महीने यहाँ पे भी कोई सब्सटैंशियल गिरावट नहीं देखने को मिलेगी, ये भी एक पॉजिटिव फैक्टर रहेगा। क्यों? क्योंकि जो फेस्टिव सीजन के बाद जब हम देखते हैं तो थोड़ी सी धीमापन आता है, पर वो ट्रिकल इन नहीं हो रहा है। साथ ही शादियों के सीजन का भी एक सपोर्ट मिल रहा है टू व्हीलर सेल्स को। इसके अलावा कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट की बात करें तो जो इलेक्शन पीरियड है उसके ठीक पहले जो है हम देख रहे हैं कि वहाँ से मांग रिकवर नहीं हो रही है। इस, इसी के चलते आयशर मोटर्स, VECV, Tata Motors, Ashok Leyland, इन सभी में हम फिर से एक बार गिरावट आते हुए देख सकते हैं। कई महीनों से हम देख रहे हैं कि यहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा बढ़त नहीं है, पर आखिरी में ट्रैक्टर डिवीजन में काफ़ी मिक्स रिपोर्ट है। कुछ डीलर्स का कहना है कि कुछ क्षेत्रों में जो है बिक्री बढ़ी है, कुछ क्षेत्रों में बिक्री पे अभी भी थोड़ा धीमापन देखने को मिला है, जिसके चलते मिले जुले नतीजे। एम एन एम की ट्रैक्टर बिक्री जो है साल दर साल 12% गिर सकती है, वहीं एस्कॉर्ट्स की बिक्री भी साल दर साल 11% गिर सकती है, पर महीने दर महीने एस्कॉर्ट्स की बिक्री में 12% के इजाफे की हम उम्मीद कर रहे हैं। तो बोलेंगे मिले जुले नतीजे, पर हाँ टू व्हीलर सेगमेंट में ज़रूर नज़र रखनी चाहिए। वहीं अगर वीकर साइड पे देखें तो शायद कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट में हम वो आते हुए देख सकते हैं वीकनेस। Back to you.
तो आपके सामने ऑटो बिक्री के आंकड़े हमने रखे और तमाम जो अनुमान है उसकी बातें सामने आपके रखी गई। चलिए अब एक खास बातचीत दिखाते हैं कमर्शियल कमर्शियल बैंक, जी हाँ, कोटक बैंक के president head commercial bank Manish Kothari साहब से, जिनसे खास बातचीत की हमारी सहयोगी आस्था चोपड़ा ने।
मेरा पहला क्वेश्चन होगा, आपने अभी हमको मीट पे आ, बोला कि ग्रोथ जो देख रहे हैं वो इंडस्ट्री की ग्रोथ रेट से ज़्यादा होगी, क्या स्ट्रैटेजीज फोकस करेंगे आप उस ग्रेथ उस ग्रोथ तक, उस स्पेस पे बढ़ने के लिए?
सो, जैसा मैं बता रहा था आप लोगों को, गोल्ड लोन की जो इंडस्ट्री है उसकी ग्रोथ रेट इटसेल्फ 20 परसेंट के आसपास है और हम अभी काफ़ी नए प्लेयर हैं यहाँ इस इंडस्ट्री में एंड हमारा जो एग्जिस्टिंग कस्टमर बेस है वो ही मिलियंस में है, जहाँ पे सेविंग्स अकाउंट के कस्टमर हो चाहे मेरे रिटेल के कस्टमर हो, तो वो बेस ही एक बड़ा बेस है जिसमें हम हमारा एक नया प्रोडक्ट ऑफर कर सकते हैं हमारे कस्टमर्स को। और।
चलिए, तो इन सारी बातों को आज कोटक बैंक के अधिकारी ने, मैनेजमेंट ने आपके सामने रखा। चलिए बढ़ते हैं आगे और अब बात करते हैं एक रिसर्च की। नाइट फ्रैंक की वेल्थ रिपोर्ट सामने आई है और ये रिपोर्ट इशारा कर रही है कि भारत में धन कुबेरों यानी धनी लोगों की जो संख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है और हम दुनिया के मुकाबले बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। ये रिपोर्ट की कुछ बड़ी बातें आपको बताता हूं कि जिस तरह से अल्ट्रा रिच जो हैं वो बढ़ रहे हैं, उसमें 2023 में जो इजाफा है वो 6% तक का नजर आया है और अगले 5 साल में 50% तक जो है वो धनी कुबेरों की संख्या बढ़ जाएगी, अल्ट्रा रिच की संख्या बढ़ जाएगी। तो इन सारी चीजों पर आज हम खास चर्चा करेंगे, लेकिन इस रिपोर्ट की फाइंडिंग्स क्या हैं, हमारी सहयोगी स्नेही इसके बारे में पूरी जानकारी दे रही हैं।
जी हाँ, नाइट फ्रैंक ने अपना वेल्थ रिपोर्ट 2024 रिलीज़ किया है और इनमें से जो की टेक अवेज है वो क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। ये रिपोर्ट फोकस करता है ultra high net worth individuals यानी कि U H N W I, यानी कि जिनकी income U S thirty million dollars से ऊपर हो, ये रिपोर्ट उन पर फोकस करता है। और वो कहता है कि भारत में जो ये U H N W I का नंबर है वो बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। 2023 में अगर 2022 से कंपेयर करें तो यह नंबर 6% ऊपर है और 2028 तक यह उम्मीद की है उन लोगों ने कि भारत में 19,908 ultra high net worth individuals होंगे, जो कि अभी के लेवल से पूरे 50% ऊपर है। वो कहते हैं कि 90% ऑफ इंडियाज़ U H N W I जो है वो अपनी वेल्थ में एक इंक्रीज एक्सपेक्ट कर रहे हैं ये साल। 63% जो कि ये ultra high net worth individuals है वो एक significant increase of more than 10%, 10% से भी ज़्यादा अपने वेल्थ में।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो ये तमाम बड़ी बातें हैं इस रिपोर्ट की जो हमने आपके सामने रखी, लेकिन इस रिपोर्ट की बड़ी खास बात है, उसको हमको जरा समझना होगा कि अमीरों का जो रियलिटी प्रेम है, प्रॉपर्टी के प्रति लगाव है, वो बढ़ता ही जा रहा है। वो अपनी वेल्थ का 32% प्रॉपर्टीज पर खर्च कर रहे हैं और कोई और बेहतर हो ही नहीं सकता था। खुद नाइट फ्रैंक के एक प्रतिनिधि हमारे साथ मौजूद हैं, विवेक राठी साहब, नेशनल डायरेक्टर रिसर्च हैं। विवेक जी, बहुत बहुत स्वागत, समय देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रिपोर्ट की बात तो ये कहती है कि जो अल्ट्रा रिच हैं उनकी रफ्तार बढ़ रही है, वो बहुत तेजी से भारत में वेल्दी हो रहे हैं, लेकिन स्पेसिफिकली मैं ये रियलिटी प्रेम के कारण जानना चाहूंगा। ये जो रियल एस्टेट के प्रति अल्ट्रा रिच का लगाव है और आंकड़े बड़े हैं, ये छोटे आंकड़े नहीं हैं कि 32% अगर वो प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट कर रहे हैं, वहां पर खर्च कर रहे हैं, तो बताएं आखिर इसकी वजह क्या है?
जरूर। सो ये हम बात कर रहे हैं नाइट फ्रैंक वेल्थ रिपोर्ट की, जो एक ग्लोबल पब्लिकेशन है। और इसमें जो ultra high net worth individuals है, 30 मिलियन डॉलर मतलब करीब 250 करोड़ की नेटवर्थ से ज्यादा वाले लोगों का आकलन है। और आपने जो प्रॉपर्टी प्रेम की बात कही, अगर हम ब्रॉड तरीके से देखें तो केवल एचएनआई सेगमेंट ही नहीं, भारतीय जनता में प्रॉपर्टी का रुझान तो काफी है। जो अगर आप हाउस होल्ड वेल्थ का एलोकेशन देखें नेशनल लेवल पर, वो करीब 55% है। उसके बाद में दूसरे एसेट क्लासेस आते हैं रियल एस्टेट के अलावा। अगर हम एचएनआई सेगमेंट की बात करें तो हमारी स्टडी के हिसाब से करीब 32% जो इनका नेटवर्थ है वो प्राइमरी और सेकेंडरी, मतलब पहले और दूसरे उनके जो घर हैं उसमें उन लोगों ने एलोकेट किया हुआ है। कई सारे कारण हैं ऐसा होने का। सबसे पहला मुख्य कारण हमने ये देखा है कि जो इन्वेस्टमेंट वाला एंगल है, प्लस उसके साथ में एजुकेशन और लाइफस्टाइल वाला जो एंगल है, कोई ना कोई वजह से इन एचएनआईज के लिए भी बहुत बड़ा कारण रहा है, जिसके वजह से उनका कमिटमेंट रियल एस्टेट में बना हुआ है। सो 32% प्राइमरी और सेकेंडरी होम्स में और बाकी में दूसरे asset classes including their business equity and other equity exposures.
एक चीज और इस रिपोर्ट की मैं जब पढ़ रहा था जो बहुत बड़ी इंटरेस्टिंग लगी कि भारत से बाहर जो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टीज में या नया घर खरीदने की जो दिलचस्पी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ी है। चौदह फीसदी रेजिडेंशियल पोर्टफोलियो में निवेश है भारत से बाहर, और वाकई ये एक एक तरह का बड़ा कहते हैं गेम चेंजिंग कहा जाएगा। ये क्या इशारा कर रहा है?
तो हमें ये समझना होगा कि ये जो सेगमेंट है ultra high net worth individuals का, करीब साढ़े तेरह हजार ऐसे भारतीय जिनकी संपत्ति ढाई सौ करोड़ और उससे ज्यादा है, इन लोगों का बहुत ही आउटवर्ड अप्रोच होता है, बहुत ही ग्लोबली ट्रेवल लोग हैं, बिजनेस इंटरेस्ट भी है ओवरसीज, और इन्हीं कारणों की वजह से करीब 15% तक जो प्रॉपर्टी एक्सपोजर है वो ओवरसीज मार्केट्स में है। इसमें बहुत सारे बड़े मार्केट्स आ जाते हैं, चाहे हम यूएस के कुछ शहरों की बात करें, यूके, लंदन की बात करें, दुबई, सिंगापुर, हांगकांग, इन मार्केट्स की बात करें तो ये दिखाता ये है कि हाँ, भारतीय भी ओवरसीज मार्केट्स में प्रॉपर्टी इंटरेस्ट रखते हैं। हालाँकि ये जो आंकड़ा है ग्लोबल यूएचएनआई सेगमेंट जो है उसके कंपैरिजन में कम है, क्योंकि ग्लोबल में जहाँ तक हम देखते हैं करीब 22 से 25% ओवरसीज प्रॉपर्टीज में एलोकेशन है उनके होम लोकेशन के बाहर। भारत में अगर ऐसी अलग तरीके से देखा जाए तो पिचासी प्रतिशत इंटरेस्ट अभी भी भारतीय प्रॉपर्टीज में ही है इन एचएनआईज का।
चीज और विवेक मैं समझना चाहूंगा, अब यहां से फिर क्या बिग पिक्चर बन रही है? इस रफ्तार को अगर आप लोग आधार मान रहे हैं तो आपकी फाइंडिंग्स क्या कह रही हैं कि फिर यहां से रफ्तार और ज्यादा बढ़ेगी या किसी तरह के कंसर्न्स भी हैं?
तो हमें जो आंकड़े हमने प्रस्तुत किए हैं उसमें ये भी समझने की जरूरत है कि 2022 में हमने ओवरऑल वेल्थ में डिक्लाइन देखी थी इन अल्ट्रा वेल्दी लोगों के सेगमेंट में, पर्टिकुलरली बिकॉज़ ब्याज की दरों में बहुत बढ़ोतरी आई थी। लेकिन 2023 में ये ट्रेंड रिवर्स हुआ, वेल्थ ग्लोबल लेवल पर बढ़ा, अल्ट्रा हाई सेगमेंट के लिए और ज्यादा बढ़ा है 2023 में। और 2024 में 10 में से 9 ultra high net worth individuals India में ये मानते हैं कि उनकी वेल्थ में इजाफा होगा, जो ग्लोबल कंपैरिजन के सामने बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑप्टिमिज्म है। और केवल यही नहीं, 10 में से 9 यही नहीं मानते कि उनकी वेल्थ में इजाफा होगा, लेकिन जो इंटेंसिटी ऑफ इंक्रीज की बात करते हैं, जिसमें हमने ये पाया है कि करीब 60 से पैंसठ प्रतिशत भारतीय अल्ट्रा वेल्दी ये देख रहे हैं कि उनकी संपत्ति में 10 प्रतिशत से ज्यादा इजाफा होगा, जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट दर्शाता है। हमारी जो खुद की स्टडी है जिसमें हमने अगले पाँच सालों का आकलन किया है इन आंकड़ों का, अल्ट्रा हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स की पॉपुलेशन का, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनके वजह से ये बता रहा है कि 50 प्रतिशत की ग्रोथ आएगी। मानते हैं हम कि लोअर बेस है कंपेयर टू कई ही बड़े मार्केट्स, यूएस, यूके जैसे मार्केट्स के कंपैरिजन में, जहाँ पे अल्ट्रा हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स की तादाद और बहुत ज्यादा है, लेकिन उसके बावजूद भी इंडिया की ग्रोथ रेट इस 50 प्रतिशत के साथ अव्वल नंबर पर रहेगी, एक नंबर पर रहेगी, जिसके वजह से हम इस ट्रेंड को कंटिन्यू तरीके से देख रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे विवेक आपका इस समय देने के लिए और इन सारी बातों पर बारीकी से विश्लेषण करने के लिए। और हम यही कहेंगे कि यहाँ से तो तस्वीर और जो बिग पिक्चर नज़र आ रही है वो और बेहतर और बेहतरीन नज़र आ रही है और ये कहीं ना कहीं हमारी एक बड़ी सोच और बड़ी रफ्तार की ओर इशारा करती है। बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा के लिए। इसी के साथ आज के इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत, लेकिन आप देखते रहिए ET Now Swadesh। नमस्कार।